नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel vet success with PG में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, जिस प्रकार से आपको मैंने कल एक सूचना प्रोवाइड करवाई थी कि एक वैकेंसी आई हुई है, उस वैकेंसी में अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। उस वैकेंसी के बारे में पूरी डिटेल इस वीडियो के अंदर आने वाली है और पूरा नोटिफिकेशंस के थ्रू आप लोग को बताया जाएगा। कुछ लोग हैं जो ये बोलते हैं कि आप फर्जी न्यूज़ देते हो या फिर फर्जी जो जो भी नोटिफिकेशंस है वो आया नहीं, उससे पहले आप हमें बताते हो, तो उन तमाम दोस्तों को कहना चाहूँगा या भाइयों को कहना चाहूँगा, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये एकमात्र ऐसा ट्रस्टेबल चैनल है जिस जिस पे जो सूचनाएँ प्रोवाइड करवाई जाती है वो बिल्कुल ऑथेंटिक और सही सूचनाएँ प्रोवाइड करवाई जाती है। कुछ लोग हैं जो ऐसे करते रहेंगे, उन उनकी मेरे प्रति जो है प्यार है, सम्मान है, वो अपना दिखा रहे हैं और मैं चाहूँगा कि वो भी लोग हमारे साथ जुड़े ताकि उनको भी पता चले और अन्य जो चैनल है उनके माध्यम से आपको जो सूचना मिलती है वो हमारे चैनल पे एकदम बिल्कुल एक्यूरेसी के साथ सूचना मिलेगी। तो तमाम दोस्तों से कहना चाहूँगा, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए इस वीडियो का लिंक, और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके और जो लिंक है वो ज़रूर शेयर करें। चलिए दोस्तों, यहाँ पे आप जिस प्रकार से यहाँ पे देख रहे हो, ये छः पाँच दो हज़ार बाईस का नोटिफिकेशन है। जिस प्रकार से आप देख रहे हो छः मई 2022 का नोटिफिकेशन है, नोटिफिकेशन दिनांक है। यहाँ पे ये कोई फेक न्यूज़ नहीं है, ठीक है। यहाँ पे पंजीकरण जो क्रमांक नंबर है वो आप यहाँ पे देख सकते हो, क्रमांक 369 और स्थान बे दो हज़ार बाईस तेईस के लिए ये आप चेक कर सकते हो, ठीक है। इस पूरा नोटिफिकेशन के बारे में और वैकेंसी के बारे में कंप्लीट बताऊंगा, उससे पहले आप इस चैनल को लाइक करके और पूरा कंप्लीट वीडियो देखना है, लास्ट तक वीडियो देखना है, बिल्कुल ही स्किप नहीं करना है ताकि कोई भी एक जानकारी आपसे छूटे नहीं, ठीक है। कंप्लीट वीडियो देखने के बाद में कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी इशू है तो इस पर आप कमेंट कर सकते हो, इसके पहले कमेंट करना उचित नहीं होगा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे देख सकते हो ये पूरा का पूरा गवर्नमेंट के माध्यम से निकाला गया है और कौन सी गवर्नमेंट के माध्यम से और कब तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हो ये पूरी जानकारी इसमें दिए गए। पच्चीस यानी छब्बीस पाँच बाईस से ये दिनांक के माध्यम से ये नोटिफिकेशन निकालने के बाद में ये यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, ठीक है। <clears throat> अब इसमें क्या है, दो प्रकार की पोस्ट निकाली गई है, इसमें दो अलग अलग प्रकार की पोस्ट निकाली गई है। जो भी कैंडिडेट इसमें एलिजिबल हो इसमें फॉर्म भरे, अदरवाइज कमेंट करके ऐसा ना बोले कि हमारे लिए तो है ही नहीं, हमारे लिए है या नहीं है। मैं तमाम ऑल ओवर इंडिया के अंदर जितनी भी वैकेंसी निकलती है उन तमाम वैकेंसियों के लिए यहाँ पे सूचनाएं प्रोवाइड करने की कोशिश करता हूँ, चाहे वो राजस्थान के, यूपी के, हरियाणा के, बिहार के जो भी कैंडिडेट है वो हमारे साथ जुड़ सकते हैं। यहाँ पे कंप्लीट ऑल ओवर स्टेट की नोटिफिकेशंस की जो पशुधन सहायक या पशुपालन विभाग से संबंधित कोई भी वैकेंसी आती है उससे संबंधित यहाँ पे जानकारी प्रोवाइड करवाई जाती है। ऐसा नहीं है कि मैं राजस्थान का हूँ तो राजस्थान से ही सूचनाएँ प्रोवाइड करूँगा, यूपी बिहार की भी सूचना प्रोवाइड करवाता हूँ, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे देखिए दोस्तों, पहली जो वैकेंसी है वो है पशु चिकित्सा सहायक शल्य द्वितीय श्रेणी का यहाँ पे <clears throat> वैकेंसी निकाली गई है, सॉरी। यहाँ पे जो वेतन होगा चालीस हज़ार आठ सौ चालीस रुपये इसका वेतन होगा। रिक्त जो पद है उसकी संख्या तेरह है और जो अनारक्षित यानी रिजर्व कैटेगरी के जो है उनको तीन पोस्ट है और जो अजाजा जो है उसकी छः पोस्टें हैं, महिलाओं की दो पोस्टें यहाँ पे और जो ए ए पी वी जो है उसकी दो पोस्ट है, ठीक है। उसके बाद में पशु जो सहायक पशुचिकित्सा क्षेत्र अधिकारी है तृतीय श्रेणी यानी थर्ड ग्रेड का अधिकारी होता है, उसकी जो वेतन है वो अठारह चार सौ बीस, अठारह हज़ार चार सौ बीस रुपये है। उसकी जो पद है उसकी बारह पद है, टोटल बारह पद है और दो जो अनारक्षित रिजर्व कैटेगरी के you are categories के है सॉरी, और यहाँ पे अजाज अजाजा के छः पोस्ट है और महिलाओं की दो पोस्ट है, ठीक है। इसके बाद में अन्य पिछड़ा वर्ग के है उसके भी दो पोस्ट है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कौन सी इसमें जो एसेंशियल क्वालिफिकेशंस या फिर कह सकते हैं आवश्यक जो योग्यता है वो कौन कौन सी यहाँ पे देख सकते हो। देखिए दोस्तों, यहाँ पे चिकित्सा सहायक शल्य चिकित्सा वीएसए द्वारा वीएसए के लिए यानी जो पहली पोस्ट है उसके लिए स्नातक होना जरूरी है और परिषद में यानी जो राज्य पशु चिकित्सा परिषद है उसमें पंजीकरण होना जरूरी है। सेकंड जो पोस्ट है उसमें देखिए दोस्तों आपके काम की ये पोस्ट है, पशु चिकित्सा क्षेत्र अधिकारी एवीपीओ के पद हेतु मान्यता प्राप्त संस्था से plus two plus two biology विषय में उत्तीर्ण होनी चाहिए, पहली शर्त ये। अब वेटनरी पॉलिटेक्निक डिप्लोमा, अब मैं आप सभी दोस्तों को बता देता हूँ राजस्थान के अंदर जो लाइव स्टॉक असिस्टेंट चलता है वही डिप्लोमा कई स्टेटों के अंदर वेटनरी पॉलिटिकल डिप्लोमा जैसे हरियाणा, यूपी, बिहार, छत्तीसगढ़ जैसे तमाम जो राज्य उनके अंदर वेटनरी पॉलिटेक्निक डिप्लोमा चलता है, उन पॉलिटेक्निक डिप्लोमा का प्रमाण पत्र होना जरूरी है, जैसे कि राजस्थान में लाइव स्टॉक असिस्टेंट का, ठीक है। अब चयन की शर्तें क्या है, एक वर्ष के लिए आपको अभी रखा जाएगा सुविधा के लिए, उसके बाद में तमाम जो गवर्नमेंट की प्रक्रिया उसके अंदर जो चलते हैं प्रोजेक्ट चलते हैं उसमें लगाया जाएगा। वेतन आप लोग को बता दिया है मैं कितना वेतन होने वाला है। अब बात कर लेते हैं कृत्रिम गर्भाधान की दक्षता हेतु, कृत्रिम गर्भाधान की दक्षता हेतु कार्य में मूल निवास को प्राथमिकता दीजिए, यानी आप पहले किस राज्य के हो और कौन से राज्य के लिए आवेदन कर रहे हो, जिस राज्य का कैंडिडेट ज़्यादा होंगे उन्हीं कैंडिडेटों को पहले इसमें प्रायोरिटी दी जाएगी, ठीक है। सेवा अवधि के दौरान मानदेय किसी भी प्रकार की कटौती जीएफ पीएफ नहीं की जाएगी, ठीक है। शैक्षणिक योग्यता के आधार पर जितना आपको मानदेय बताया गया है वो उतना ही मानदेय आपको मिलेगा। योग्यता के आधार पर आवेदकों का चयन किया जाएगा। चयन उपरांत विषय के पद पद स्थापना स्थान से निवास होकर सेवा प्रदान की जाने अनिवार्य होगी, ठीक है। चार नंबर जो पॉइंट है, नियुक्ति कलेक्टर जिला बस्तर द्वारा गठित समिति के माध्यम से किया जाएगा। शासकीय नियंत्रण द्वारा स्तर पर संयुक्त संचालक पशु चिकित्सा सेवा जिला का बस्तर होंगे। प्रतीक्षा सूची में एक वर्ष की अवधि यानी आपकी वेटिंग जो लिस्ट निकलेगी वो एक वर्ष के अंदर अंदर निकलेगी, यानी बारह महीने का टाइम होगा। इसके अंदर जिन कैंडिडेट का यहाँ पे सिलेक्शन हो गया या नहीं भी हुआ है तो उनको वेटिंग में जिन कैंडिडेटों का नाम होगा उनको एक साल के अंदर अंदर बुलाया जा सकता है, ठीक है। उसके बाद में छः नंबर जो पॉइंट है उसमें देखिए आचरण उन्नीस सौ पैंसठ यानी जो नियम आचरण अधिनियम है, सेवा सिविल सेवा आचरण नियम दो उन्नीस सौ पैंसठ है, उसके अकॉर्डिंग ही रखा जाएगा। आवेदन करने के लिए आपको पाँच रुपये का डाक टिकट सहित दो लिफाफे समस्त दस्तावेज को अच्छी तरह से और पैक करके और भेजना होगा, क्योंकि ऑनलाइन नहीं है, ये ऑफलाइन आवेदन करना है, ठीक है। अब कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको भेजने हैं इसके अंदर पूरी जानकारी आप देखिए दोस्तों। देखिए दोस्तों, आवेदन पत्र, एक आवेदन पत्र होगा जो मैं आप लोग को अभी डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी दे दूँ और बता भी दूंगा, और ऑफिशियल साइट है उसका लिंक भी मैं आपको जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें प्रोवाइड कर दूँ। पहला जो आवेदन, जो आवेदन पत्र आप भरोगे वो होना चाहिए। दूसरी शैक्षणिक योग्यता आपके पास क्या है, lsa का डिप्लोमा है, टेंथ की ट्वेल्थ की जो भी है वो मार्कशीट आपको जीरोक्स करके भेजनी है, ठीक है। उसके ऊपर सेल्फ अटेस्टेड करना होगा, आपका नाम लिख देना है, ठीक है। मूल निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए, जाति प्रमाण पत्र होना, अन्य जो प्रमाण पत्र आपके लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अंदर आती है वो सारी की सारी आपको भरना है। जैसे आपका एक्सपीरियंस हो गया या फिर कुछ और हो गया। लिफाफा, दोनों लिफाफे पर पत्र व्यवहार का पता स्पष्ट अंकित हो, यानी दो लिफाफे अंदर डालने हैं, पाँच पाँच रुपये के आते हैं ना, वो वाले छोटे वाले लिफाफे उसके अंदर डालने हैं और उसके ऊपर आपका पूरा जो स्पष्ट रूप से आपका जो एड्रेस है वो होना चाहिए उसके ऊपर। और जो एक बड़ा लिफाफा होगा उसके अंदर दोनों को लिफाफों को और सारे सारे डॉक्यूमेंटों को जो स्पीड पोस्ट या जो भी नॉर्मल डाक आती है उसके थ्रू भेज सकते हो। उपरोक्त समस्त दस्तावेज रजिस्ट्री यानी एडी के द्वारा भेजना है। एडी आपको करनी है, एडी करवा के और उसको भेजना है, पोस्ट ऑफिस के माध्यम से एडी हो जाएगी, वो करवा के आपको भेजने है। आवेदन पत्र के ऊपर आवेदन पद का नाम, जाति, वर्ग स्वयं का पता स्पष्ट रूप से अंकित किया जाना आवश्यक है। आरक्षित वर्ग के आवेदकों को स्थानीय स्थायी जाति प्रमाण पत्र व उच्च उच्च स्तरीय छानबीन समिति द्वारा स्थापित प्रमाण पत्र अनिवार्य होगा। अभ्यर्थी का आवेदन पत्र निर्दिष्ट स्थान को संविधान पासपोर्ट आकार के जो फोटो है राजपत्रित अधिकारी के द्वारा सत्यापित होनी चाहिए, ठीक है। प्रशासनिक कारणों से अधिसूचना रिक्तियों को घटाया बढ़ाया जा सकता है, ये तो सभी वैकेंसी में होता है, ऐसी कोई बात नहीं होती कि बढ़ाया नहीं घटाया नहीं जा सकता, बढ़ाया ज़्यादा चांसेस होते हैं, ठीक है। शासकीय अर्धशासकीय संस्था, निजी संस्था में कार्यरत कर्मचारी को उन संस्थाओं नियोजित द्वारा जारी अनापत्ति यानी एनओसी का आवश्यक होगी, अन्यथा आवेदन विचार्य नहीं होगा। एनओसी अगर कोई भी सरकारी गवर्नमेंट कर्मचारी या फिर प्राइवेट कर्मचारी कोई निजी संस्था में काम कर रहा है तो उसके एनओसी होना चाहिए, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए अगर करते हो तो, अदरवाइज आपको नहीं लिया जाएगा इसमें। आवेदन जी की आयु है, आयु अठारह वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए और अधिकतम पैंतीस वर्ष से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है। शासन द्वारा समय समय पर आयु सीमा की छूट का प्रावधान होगा, ठीक है। जो भी गवर्नमेंट के अंदर जो रूल्स हो गए वो उन तमाम रूल को यहाँ पे फॉलो किया जाएगा। अपूर्ण व अस्पष्ट त्रुटि आवेदन पत्र को संबंधित उम्मीदवार को सूचना नहीं दी जाएगी। प्रत्येक आवेदक को चाहे विज्ञापन के दिए गए निर्देश व आवेदन पत्र के सभी जानकारी है उसमें सावधानी पूर्वक सही और जानकारी भरी है। यदि आवेदन किसी भी जानकारी में अत्रुटि या अपूर्ण भरी जाती है तो पूर्ण रूप से आवेदक ही उसका जिम्मेदार होगा और उसकी सूचना आपको नहीं दी जाएगी, ठीक है। ये आप लोगों को ध्यान रखना। पंद्रह नंबर पॉइंट है, भर्ती प्रक्रिया के दौरान होने वाले विवाद की स्थिति में अंतिम निर्णय लेने का सर्व अधिकार अध्यक्ष व चयन समिति का जिला स्तर अधिकारी का होगा, ठीक है। संविदा भर्ती पूर्ण अस्थायी है और संविदा भर्ती पद, पद को विरुद्ध यदि शासन संचालक या पशु चिकित्सक सेवा द्वारा नियमित भर्ती माध्यम से नियमित पद स्थापन की जाती है तो सुविधा भर्ती समय समाप्त हो जाएगी, ठीक है। उक्त पत्र, त्याग पत्र देने से एक माह पूर्व सूचना देना होगा, एक माह का मानदेय जमा करना होगा, अनिवार्य होगा। यहाँ पे लिखा गया है कि आपको अगर रिजाइन देना है, इस भर्ती से आप सेलेक्ट हो गए, इसमें रिजाइन देना है तो आप लोगों को क्या करना है, एक महीने का आपको वेतन नहीं मिलेगा, लेकिन आपको रिजाइन देने के बाद में आपको वेतन मिल जाएगा, लेकिन एक महीने पहले आपको सूचना करना सूचना देनी आवश्यक होगी, ठीक है। अठारह नंबर पॉइंट है, एक माह से अधिक अवधि तक अनाधिकृत रूप से अनुपस्थित पाए जाने पर सेवाएं समय समाप्त मानी जाएगी। यानी एक एक महीने से ज़्यादा आप अनुपस्थित रहते हो बिना किसी जानकारी के तो आपको निकाल दिया जाएगा, ठीक है। अवधि किसी भी प्रकार का धरना हड़ताल आदि की अनुमति नहीं होगी। धरना हड़ताल करने पर नौकरी से वंचित करने का अधिकार कलेक्टर स्तर पर होगा, ठीक है। पत्राचार हेतु ये आवेदन जो भेजेंगे उसके लिए ये एक एड्रेस है, कार्यालय संयुक्त संचालय पशु चिकित्सा सेवा चांदनी चौक जबलपुर जद जगदलपुर जिला बस्तर और छत्तीसगढ़, पिन नंबर ये है, यहाँ पे देख सकते हो। ईमेल आईडी ये है, आप लोग को प्रोवाइड करवा दी जाएगी नीचे। और एक official website है W W dot B A S T A R dot N I C dot in, यहाँ पे आप जाके देख सकते हो पूरी डिटेल। मैं आशा करता हूँ कि सारी की सारी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। और इसके अंदर ये आवेदक जो पत्र है उसका आवेदक जो फॉर्म होता है ये यहाँ पे दिया गया है। आपको इसका पूरा नोटिफिकेशन का लिंक और जो ऑफिशियल साइट है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं आशा करता हूँ कि ये सारी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, बिल्कुल सही और सटीक जानकारी। आप अगर इसमें आवेदन करना चाहते हो तो आवेदन कर सकते हो, कोई भी रोक टोक नहीं है, किसी भी राज्य के कैंडिडेट हो इसमें आवेदन कर सकते हो। लेकिन जो भी नोटिफिकेशन के अंदर सारी चीज़ दी गई है उस क्राइटेरिया को फॉलो करते हुए आपको लिया जाएगा। तो मैं आशा करता हूँ कि वीडियो अच्छा लगा, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करते रहे और अपने दोस्तों को जरूर शेयर करें ताकि इसी प्रकार की अपडेट आप सभी दोस्तों को मिलते रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत दोस्तों, धन्यवाद। Thank you, thank you so much.